हिट एंड रन मामले में किसी की मृत्यु होने पर अब केंद्र सरकार की ओर से मिलने वाला मुआवजा कई गुना बढ़ा दिया गया है। पहले हिट एंड रन के हादसे में गंभीर रूप से घायलों को दस हजार और मृत्यु होने पर पच्चीस हजार का मुआवजा मिलता था, लेकिन अब घायलों को पचास हजार और किसी की मृत्यु हो गई तो उसके परिवार वालों को 2 लाख रुपए का मुआवजा मिलेगा। इसके लिए घायलों और मृतकों के परिवार वालों को कलेक्टर की अध्यक्षता में बनाई गई समिति के पास आवेदन करना होगा। केंद्र सरकार का दावा है कि मुआवजा के आवेदन मिलने के बाद किसी भी परिस्थिति में 2 महीने के भीतर मुआवजे की रकम ऑनलाइन खाते में ट्रांसफर कर दी जाएगी। गौर करने की बात है कि छत्तीसगढ़ समेत देश भर में हिट एंड रन के मामले बढ़ रहे हैं। इस वजह से केंद्र सरकार ने इस पर गंभीरता दिखाते हुए ऐसे प्रकरणों में प्रभावित लोगों का मुआवजा बढ़ा दिया है। देश भर में ऐसी घटनाओं का आंकड़ा पिछले साल करीब साठ हजार रहा था। छत्तीसगढ़ में हिट एंड रन के मामले करीब 2000 दर्ज किए गए। केंद्र सरकार की रिपोर्ट में यह बात भी कही गई है कि हिट एंड रन के मामले में केवल पाँच फीसदी लोग ही ऐसे हैं जो मुआवजे के लिए क्लेम करते हैं। ऐसे में लोगों में इस बात को लेकर जागरूकता भी फैलाई जाएगी कि वे सरकारी मदद ले सकें। केंद्र सरकार की नई गाइडलाइन के अनुसार वे ही लोग मुआवजे के लिए क्लेम कर सकेंगे जिनका एक्सीडेंट किसी अज्ञात वाहन से हुआ हो। एक्सीडेंट के बाद वाहनों की पहचान हो जाएगी तो यह मुआवजा संबंधित वाहन चालक या इंश्योरेंस कंपनी देगी। केंद्र सरकार का यह नियम 1 अप्रैल से छत्तीसगढ़ समेत देश भर में लागू हो गया है। आइए जानते हैं कि क्लेम किस तरह कर सकते हैं। हिट एंड रन मामले में ज़्यादा से ज़्यादा लोग क्लेम कर सकें, इसके लिए नियमों को भी सरल किया गया है। अज्ञात वाहनों की चपेट में आने वाले गंभीर रूप से घायलों या मृतकों के मुआवजे के लिए जिला स्तर पर बनी कमेटी में आवेदन करना होगा। इसके पदेन अध्यक्ष कलेक्टर होंगे। इस कमेटी में पुलिस और परिवहन विभाग के अफसर के साथ ही जिला विधिक प्राधिकरण के सचिव को भी शामिल किया गया है। आवेदन मिलने के बाद कमेटी पंद्रह दिनों में रिपोर्ट तैयार करेगी। इस रिपोर्ट को बीमा काउंसिल के पास भेजा जाएगा। बीमा काउंसिल से रिपोर्ट मिलने के बाद घायलों या मृतकों के परिवार वालों को कॉल करके बुलाया जाएगा। इसके बाद उनसे ज़रूरी दस्तावेज लिए जाएँगे। इसमें खातों की जानकारी भी ली जाएगी। इन्हीं खातों में मुआवजे की रकम ऑनलाइन ट्रांसफ़र कर दी जाएगी।